सीरियल पुश्पा में आखिर ऐसा क्या हो गया है जिसकी वज़ा से पुश्पा को राशी के सामने हाथ चोड़ना पड़ रहा है जी हां पुश्पा राशी के सामने हाथ चोड़ती है और बोलती है कि मुझे इस बारी में कुछ नहीं सुनना दरसल बाद ऐसी है कि सीरियल पुश्पा में आ गया है नया त्विस्ट जहां राशी ने अपने पापा गिलीब को बुरी हालत में देखा है वो भी रास्ते पर और यही कारण है कि राशी पुश्पा के पास आती है और कहती है कि अगर पापा को घर में नहीं रख सकते तो कम से कम वर्क्शॉप में रख देते हैं उसका जवाब मेरे पस नहीं है तब यह आश्विन वहां आता है और कहता है कि वर्क्शॉप तो बापोद्रा का है पुश्पा इन सब चीजों से परिशान हो जाती है और राशी के सामने हाथ जोड़ती है कि उसे इस बारे में कुछ नहीं सुनना है और वहां से निकल कर चली जाती है और प्रार्थना को दही खिलाती है क्योंकि प्रार्थना को किसी काम के लिए बाहर जाना है वेल अब दिलीब के आजाने से पुश्पा की लाइफ में कौन सी खलबली मचने वाली है ये देखना इंट्रेस्टिंग होगा ये झाली है झाली है